नमस्कार दोस्तों, हम इस सत्र में बात करेंगे आज राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा, राज्य पात्रता पात्रता परीक्षा और असिस्टेंट प्रोफेसर वैकेंसी के बारे में, ठीक है। तो वैसे जो नेट, सेट और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल स्टूडेंट हैं या एस्पिरेंट्स हैं, उनको इस जानकारी की आवश्यकता महसूस होनी नहीं चाहिए थी। क्यों? क्योंकि वो इतने मच्योर हो जाते हैं कि वो खुद आराम से वेबसाइट पे जाके उसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस पढ़ के और सारे निष्कर्ष निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी कई सारे स्टूडेंट के मैसेज आए कंटिन्यू कि सर इसके बारे में बताइए, तो एक शिक्षक का कर्तव्य है कि मैं बता दूँ, बाकी मुझे ज़रूरत होनी नहीं चाहिए थी ऐसी। क्यों? क्योंकि जो हमारी जानकारी के स्रोत हैं ये वही वेबसाइट्स हैं जो आप भी पढ़ सकते थे, ये वही वेबसाइट्स हैं जो आप भी पढ़ सकते थे, यहाँ से भी आप कोई भी जानकारी हासिल कर सकते थे, ठीक है। फिर भी हमें बताने की ज़रूरत पड़ रही है, तो आपने इतना विश्वास किया है कि भाई हमारे कौन करें, सारी कर दें तो ठीक, वीडियो देखते सारी चीज़ें एक साथ आ जाएगी तो चलो हमारा टाइम थोड़ा बचत हो जाएगा। तो उन बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आज तीन चीज़ों पे बात करूँगा। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि ये नेट और नेट मतलब राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा, सेट ऐसे स्लेट भी कहते थे पहले, आजकल सेट ही कहते हैं। और इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर, तीनों पर बात करेंगे, ठीक है। हम तीनों पे बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं नेट पे बात करूंगा कि नेट जो है ये बेसिकली क्या है, ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए द्वारा आयोजित करवाया जाता है। पहले कभी यूजीसी आयोजित करवाता था, अभी एनटीए करवा रहा है, ठीक है। बीच में सीबीएसई ने भी करवाया था। तो नेट की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद हम कॉलेज लेक्चरर अर्थात असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो अभी तक क्या है, पीएचडी की अनिवार्यता नहीं है और बात चल रही है करने की, बट अभी नहीं होगी, 2030 तक तो होगी नहीं, ये बात होता है। तो 2030 तक जिनके भी पीएचडी नहीं भी है ना, तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो केवल मात्र नेट की उपाधि से आप प्रोफेसर बैच के या प्रोफेसर परीक्षा के लिए एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है। अब नेट है तो डेफिनेटली एमए भी होगा, एमएससी एमकॉम होगा, क्योंकि उसके बिना आप नेट नहीं दे सकते। तो एमए, एमएससी, एमकॉम प्लस नेट, सिर्फ यही चाहिए। कॉलेज लेक्चरर प्रोफेसर के लिए बीएड की आवश्यकता नहीं है। बीटेक का बच्चा भी आपके एमएससी करके, नेट करके, फिजिक्स वगैरह में, मैथ में, जिसमें भी वो आराम से प्रोफेसर बन सकता है। ग्रेजुएशन जो होती है ना, उसकी कोई बाध्यता नहीं होती, कोई भी ग्रेजुएशन हो सकती है। कई सारे बच्चे मुझे ये भी पूछते हैं, सर मेरा बीएससी किया हुआ है, अभी मैं हिस्ट्री में नेट करके प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ? तो मैं उनको कई बार कहता हूँ कि स्नातक के विषय प्रमोशन के अलावा कहीं महत्वपूर्ण नहीं है। हाँ, सेकंड ग्रेड में ज़रूर होते हैं, लेकिन फर्स्ट ग्रेड में और कॉलेज लेक्चरर में स्नातक के विषयों का कोई महत्व नहीं। आपके मास्टर किसमें है वो महत्वपूर्ण है। मैं कह रहा हूँ कि आपने भले बीटेक किया है, लेकिन आपने हिस्ट्री में अगर एमए कर लिया और उसके बाद आपने नेट कर लिया तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर हिस्ट्री में बन सकते हो। आपने बीएससी किया मैथमेटिक्स में किया है या आपने बायोलॉजी में पीसीबी में किया है, कोई पीसीबी क्या सॉरी बायोलॉजी से किया, मैथ्स नहीं था आपके, जूलॉजी बॉटनी वगैरह जो भी, तो उसमें किया है, लेकिन आपने एमए कर लिया हिस्ट्री में या पॉलिटिकल साइंस में, फिर नेट के साथ ही आप एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। तो स्नातक की कोई बाध्यता नहीं होती। तो देखिए, नेट एनटीए करवाता है और साल में दो बार होती है, ठीक है, दो साइकिल होते हैं, एक जून जुलाई में करवाते हैं, एक दिसंबर के आसपास करवाते हैं। अभी कोविड में थोड़ा साइकिल सिस्टम बिगड़ा हुआ है, जिसको एनटीए ठीक कर रहा है लगातार, ठीक है। तो ये दो बार साल में आयोजित होती है, ठीक है। और एक खास बात देखिए, जब आप प्रोफेसर भर्ती के लिए फॉर्म अप्लाई करते हो तो आपका जब प्रोफेसर का इंटरव्यू होगा, जैसे अब मान लो कि असिस्टेंट प्रोफेसर 2023 आने वाली है, ठीक है, 2023 आने वाली है, जिसके बारे में ये माना जा रहा है कि लगभग जनवरी के आसपास आ जाएगी भर्ती, ठीक है। अब अगर जनवरी में भर्ती आती है और मान लो एक साल बाद जनवरी 24 में मान लो इंटरव्यू होते हैं, नहीं होंगे इंटरव्यू जनवरी 24 में, फिर भी मार्च मान लेते हैं। अब मार्च 2024 में इंटरव्यू होते हैं, ठीक है, उससे पहले तो वैसे पॉसिबल नहीं है, ठीक है, साक्षात्कार। ये देखो, ये मैं अनुमान से बता रहा हूँ, आप इसको अंतिम तिथि मत समझे, ये एक, एक मैं उदाहरण देके बता रहा हूँ। तो आपको नेट और एमए क्लियर चाहिए मार्च 2024 तक, तब तक दो बार नेट हो चुकी होगी, ठीक है। तो अभी कई बच्चे कहते हैं सर मैं एमए प्रीवियस में पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ, क्या मैं अगली असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल होऊँगा कि नहीं होंगी कि नहीं? तो मैं उसको ये कहता हूँ कि मार्च 24 तक आपका अगर एमए क्लियर हो रहा है और नेट आप कर लोगे, आगे दो अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी और सेट भी आ रही है, तो तीन अपॉर्चुनिटी आपके पास में होगी, तो आप एलिजिबल है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी देखो, अभी किसी का प्रीवियस चल रहा है या हो चुका है और फाइनल ईयर में वो है, वो सारे एलिजिबल होंगे, आप देखना, मैं आज ही आपको कह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं वापस कह रहा हूँ, तो दो बार ही होगा।
इसके अलावा इसकी आयु सीमा कुछ भी नहीं होती, ठीक है, नेट की आयु सीमा नहीं होती है और कभी भी आप किसी भी अवस्था में दे सकते हैं। हालांकि जेआरएफ के लिए ज़रूर होती है 30 वर्ष जनरल के लिए और 33 वर्ष आरक्षित कैटेगरी के लिए, शायद ऐसा ही कुछ है, फिर भी आप चेक कर लेना। तो आयु सीमा तो कुछ रहती नहीं, लेकिन परसेंटेज ज़रूर रहते हैं। परसेंटेज क्या रहते हैं देखिए, अब पचास परसेंट, सॉरी, पचपन परसेंट ज़रूरी है, ठीक है, मास्टर्स डिग्री में, किसके लिए, जनरल के लिए। और अगर आप ओबीसी के हैं, ठीक है, ओबीसी के भी नॉन क्रीमी लेयर, अगर आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर हैं या एससी में हैं या एसटी में हैं या पी पर्सन विथ डिसेबिलिटी है, तो आपको कितने चाहिए, 50% चाहिए, ठीक है। और अब ई डब्ल्यू एस को भी इस बार आगे मेरे हिसाब से दे दिया है या आगे देने वाले हैं, ठीक है। तो अब आप ये समझिए कि 50% से अगर कम है, अगर आपके एमए में परसेंटेज 50% से कम है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो जनरल के लिए कितने चाहिए, 55%, और बाकी सभी के लिए कितना चाहिए, 50%, ठीक है। स्पष्ट तौर पे लिखा हुआ है, candidate who have secured at least 55% marks, 55 का मतलब 55, चौवन पॉइंट नाइन नाइन परसेंट है तो भी आप बाहर है। 55% जरूरी है किसके लिए, in masters degree on an equivalent examinations are eligible for this test, ठीक है। और अगर आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर हैं, एससी है, एसटी है या फिर आप विकलांग कैटेगरी में हैं तो आपको पचपन परसेंट, सॉरी, पचास परसेंट चाहिए, ठीक है। और महिलाओं के लिए क्या है देखिए, कैंडिडेट हु हैव अपीयर्ड, अच्छा इसमें एक ये भी होता है कि कोई अपीयर है फाइनल ईयर के अंदर, क्या लिखा है, candidate who have appeared will be appearing at the equivalent masters degree examination and whose result is still awaited. A candidate whose qualifying examination have been delayed may also apply for this test. However, such candidate will be admitted provisionally and shall be considered eligible for award for JRF वगैरह, ठीक है। हाँ, परसेंटेज सेम है। Degree examination within 2 years from the date of NET result, the required percentage of marking failing which they shall be treated as disqualified. मतलब ये हुआ कि नेट का जब रिजल्ट आता है तो नेट के रिजल्ट के ठीक 2 साल बाद तक उसका एमए कंप्लीट होना चाहिए, तभी नेट की डिग्री मान्य होती है, ठीक है। बाकी कुछ है नहीं इसमें। तो 50-55% जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, 50% बाकी कैटेगरीज के लिए, और ये है सामान्य श्रेणी अनार अनारक्षित के लिए। मेरे लिए 55% चाहिए, ठीक है, क्योंकि मैं सामान्य में आता हूँ। अब मेरे परिवार के बाकी लोग ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो उनके लिए ये 50 कर लेंगे, ठीक है। अभी तो इस तरह से पचपन परसेंट की बाध्यता रखी गई है और पचपन परसेंट ज़रूरी है, ठीक है। अभी तक पचास ई डब्ल्यू एस के बारे में जहाँ तक मैंने स्टडी करी, अभी तक कोई पचास का कहीं लिखा हुआ आया नहीं है। हो सकता है कि अगले में आ जाए, क्योंकि बाकी सब जगह छूट दे दी गई है, तो यहाँ पे भी अब शायद एक अमेंडमेंट बीच में हुआ था तो वो दे देंगे। तो इतने परसेंटेज ज़रूरी है, ठीक है। और साल में दो बार होता है, दो पेपर होते हैं, बाकी आप एग्जाम स्ट्रक्चर वगैरह देख लेना। तो नेट जो है वो कॉलेज लेक्चरर बनने के लिए प्राइमरी या यूँ कहीं कंपलसरी योग्यता है। आपका नेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेट कब तक चाहिए? जिस दिन कॉलेज लेक्चरर का पहला इंटरव्यू होगा उस दिन तक चाहिए आपको, ठीक है। और इंटरव्यू में आपको वादे दावे के साथ कह सकता हूं कि चौबीस, दो हज़ार चौबीस के अंदर इंटरव्यू होंगे, कभी भी हो सकते हैं, मार्च अप्रैल मई जून कभी भी हो सकते हैं, तब तक आपको नेट चाहिए। इसलिए आपको तेईस के दोनों नेट आपके पास में है और प्रोफेसर बैच की आप ढंग से तैयारी करोगे तो आपका नेट वैसे ही साथ में हो जाता है, ठीक है। नेट के दो पेपर होते हैं वगैरह वगैरह, वो आप अब नेट की विज्ञप्ति में बढ़िया पढ़ लेना। तो नेट के अल्टरनेट के तौर पे होती है सेट। क्या होता है सेट, जिसे स्लेट भी कहते थे। लास्ट ये 2012-13 में हुआ था, उसके बाद स्लेट वापस सेट हुआ नहीं था। सेट होता है स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, राजस्थान के अंदर ये काम करता, बाकी कहीं काम नहीं करता। नेट पूरे भारत में लागू है। नेट किया हुआ आप मध्य प्रदेश में भी फॉर्म डाल सकते हो, गुजरात में भी डाल सकते हो। सेट किया हुआ केवल और केवल राजस्थान में ही रह सकता है, बाहर नहीं जा सकता। ऐसा नहीं कि सेट लेके आप हिमाचल प्रदेश की वैकेंसी में नहीं जा सकते, आप मध्य प्रदेश की वैकेंसी में नहीं जा सकते। सेट किया हुआ केवल और केवल राजस्थान के कॉलेज लेक्चर के लिए पात्र है। जनरली क्या होता है कि जब भी कॉलेज लेक्चर की वैकेंसी आती है तो एक परंपरा सी रही है कि वो पहले सेट करवाते हैं, उसके बाद में नेट करवा, सॉरी कॉलेज लेक्चर की परीक्षा करवाते हैं, ताकि ये सेट पात्र करके और बच्चे पात्र हो सके। सेट इसलिए होता है कि जैसे साइंस में जो, जो कि जो नेट है वो सी एस I R करवाता है, और वहाँ साइंस में नेट करना बहुत मुश्किल काम हो जाता है, ठीक है ना, फिजिक्स मैथ्स वगैरह में। तो उन बच्चों के लिए सेट बहुत ही आसान पड़ जाता है, वो आराम से सेट निकाल लेते हैं। तो साइंस वालों के लिए सेट करना थोड़ा सा ठीक रहता है, सी एस I R में थोड़ा सा मुश्किलात होती है, ऐसा मैंने सुना है। आर्ट्स वालों के लिए तो सब दोनों ही बराबर है। तो अगर किसी ने नेट कर लिया है तो उसको फिर सेट करने की ज़रूरत नहीं है, वो पात्र हो चुका है, ठीक है। अगर नेट नहीं हुआ है तो उसके लिए सेट एक अच्छा ऑप्शन है, सेट पास करके भी वो पात्र हो सकता है। तो दोनों एक प्रकार से अल्टरनेट है, नेट का अल्टरनेट है सेट। दोनों का सेम सिलेबस होता है, दोनों के लिए सेम योग्यताएं होती है। जो योग्यताएं नेट में चाहिए अब ये तो यहाँ पे है नहीं, बाकी सारी की सारी सेम योग्यताएं होती है। स्टार्ट में क्या आरपीएससी करवाता था सेट, ठीक है। और अभी इस बार कह रहे हैं कि हम गुरु गोविंद सिंह शायद उस यूनिवर्सिटी को देंगे, जनजाति यूनिवर्सिटी को देंगे। तो जो भी है, अब इसके बारे में अभी नए संशोधन आएंगे, लेकिन अभी तक की परंपरा ये रही है कि सेट का वही सिलेबस होता है जो नेट का रहा है। सेट का वही पैटर्न रहेगा, वही दो पेपर रहेंगे, वही आपके एलिजिबिलिटी रहेगी पचास पचपन परसेंट वाली, और वही आपके यूँ कहिए कि परीक्षा का पैटर्न रहेगा, सेम सिस्टम होता है नेट वाला, ठीक है। अगर आपको नेट के बारे में भी पता नहीं है तो मैं कहूँगा कि आप अध्ययन कीजिए विज्ञप्ति का। क्यों? क्योंकि आप प्रोफेसर बनने जा रहे हैं और आपको अगर नेट जे आर एफ सेट के बारे में पता नहीं है तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। सच कह रहा हूँ मैं आपको, आपको इसके बारे में बाकी की चीज़ें जाननी चाहिए। मैं मोटी-मोटी बातें बता रहा हूँ यहाँ पे। तो सेट एक प्रकार से अल्टरनेट होता है, किसका? नेट का, ठीक है। अब आप कहोगे सर मेरा नेट हो रखा है, तो आपको सेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप परीक्षा दे सकते हैं, लेकिन आपके लिए सेट देना नहीं देना एक अभ्यास का है, बाकी कोई नेसेसरी वाली बात नहीं है, ठीक है। तो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए इन दोनों में से कोई एक होना ज़रूरी, राजस्थान की मैं बात कर रहा हूँ, दोनों में से एक होना आपके पास ज़रूरी है। कब तक ज़रूरी है? ये ज़रूरी है जिस दिन साक्षात्कार होगा, पहली परीक्षा, दूसरी परीक्षा और तीसरी परीक्षा, क्योंकि तीन पेपर होते हैं प्रोफेसर में, तीनों पेपर हो जाएंगे, रिजल्ट आ जाएगा, फिर इंटरव्यू की डेट आएगी, फिर इंटरव्यू जिस दिन होगा उस दिन आपका नेट उस दिन तक हो जाना चाहिए, नेट और M A M S C M com पूरे हो जाने चाहिए, ठीक है। ये बात तो ये परसेंटेज तो क्लियर हो गए। ये कॉलेज ये है आपके सेट 2012 का जो सेट आया था उसमें क्या-क्या था, देखो सेम वही बातें लिखी हुई है जो बातें आपकी नेट के अंदर है। तो नेट की योग्यता और सेट की योग्यता सेम मानी जाती है, ठीक है। वापस वही बात, पचपन प्रतिशत चाहिए, कितने चाहिए? पचपन प्रतिशत जनरल के लिए, और पाँच परसेंट की छूट रहती है आपके एससी को रहती है, एसटी को रहती है, फिजिकली हैंडीकैप्ड को भी रहती है। और <clears throat> हम्म, एक minute, the schedule caste, schedule tribals, physical handicapped, visual handicapped और fifty percent marks in masters degree equivalent ये ये ऐसा क्यों लिखा है? ये ऐसा इसलिए लिखा है, या ओबीसी को छूट नहीं दी गई है, है ना, ऊपर लिखा हुआ है कि छूट नहीं है, लेकिन ये 2012 के अनुसार है। 2012 के अंदर नेट में भी शायद ऐसा ही था, ठीक है। अब आगे वापस जब विज्ञप्ति आएगी तब ओबीसी को पाँच परसेंट की छूट मिल जाएगी, ये बात तय है, ठीक है। ओबीसी को इसमें है नहीं, लेकिन नेट व सेट, नेट को सेट फॉलो करता है, ठीक है, इन दोनों की योग्यता में कोई चेंज नहीं होता है। तो सेट में भी पाँच परसेंट की छूट ओबीसी को भी मिलेगी। ये पुरानी विज्ञप्ति है, 2012 की है, 2022 की जब आएगी या 23 की जब आएगी तब आप देखना डेफिनेटली यही बात होगी जो मैं आपको बता रहा हूँ। अभी तो नहीं है, लेकिन बाद में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस दोनों को पाँच परसेंट की छूट आगे मिल जाएगी इसमें, ठीक है। फिर भी अगर बाई the way आपके नहीं है तो आप नेट कर लो, क्या दिक्कत है, क्योंकि प्रोफेसर बनने जा रहे हो, नेट तो करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है, क्योंकि इतना तो आपका सब्जेक्ट ठीक होगा ही। हालाँकि ज़रूरी नहीं नेट और सेट भी करके भी कर सकते हो, बट अगर सेट में डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं आप, अगर एलिजिबल नहीं हो रहे हैं तो आप नेट का मादा रखिए ना, आप पीछे क्यों देखते हो इतना, ठीक है। हाँ, बाकी वही बात है कि candidate are required to appear in subject of their post graduation only, ठीक है। तो पोस्ट ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पीएचडी वालों को छूट दी गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे वगैरह, ये फालतू की बात है, अपने को इतना ज़्यादा जोर नहीं देना, फिर भी आप देख लेना एक बार, ठीक है। तो ये बात हो गई इसमें कि इसके लिए भी परसेंटेज चाहिए। अब एक बात आई थी कि प्रोफेसर के लिए क्या योग्यता चाहिए। प्रोफेसर के लिए एक तो आपको नेट चाहिए, मैंने आपको पहले ही बताया क्या चाहिए, नेट चाहिए, और नेट होना बहुत ज़रूरी है, पहली चीज़। दूसरी बात आपको क्या चाहिए, एक गुड एकेडमिक रिकॉर्ड चाहिए, ठीक है। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड क्या है मैं वो भी बता रहा हूँ आपको। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड का मतलब ये है कि पचपन प्रतिशत आपके चाहिए, ठीक है। वापस वही बात है नेट वाला मामला, लेकिन पचपन परसेंट में कुछ रियायतें दी गई है। रियायतें क्या है देखिए, स्नातक स्तर पर पैंतालीस प्रतिशत होना जरूरी है, एक तो बात ये है, स्नातक में कितने चाहिए, पैंतालीस परसेंट। आपके ग्रेजुएशन में पैंतालीस परसेंट होने चाहिए कॉलेज लेक्चर के लिए। इसमें भी आपके S C, S T, O B C, M B C, दिव्यांग और अब ई डब्ल्यू एस, इनको पाँच परसेंट की छूट और दी गई है। तो चालीस और पैंतालीस परसेंट। अब कोई बच्चा ओबीसी का है और उसके बीए में बयालीस प्रतिशत है, वो एलिजिबल है। इकतालीस वाला भी एलिजिबल है, इवन चालीस वाला भी एलिजिबल है, क्योंकि आपको बीए में कितने चाहिए, पैंतालीस परसेंट चाहिए, और इसमें भी आपको इन सारों को छूट दी गई है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस को भी बाद में छूट दे दी गई थी, तो ये छूट दे दी गई है। तो बीए में जनरल का भी कोई कैंडिडेट है ना, तो उसको पैंतालीस परसेंट बी ए में होने चाहिए। ये बहुत उदार बाद में बना है, पहले बहुत टाइट था ये मामला ये। एक तो ये चाहिए। दूसरा क्या चाहिए आपको, मास्टर्स डिग्री तो आपको पता ही है पचपन परसेंट चाहिए एमए के अंदर, लेकिन पचपन परसेंट में आपको पाँच परसेंट छूट दी गई है। वापस वही बात है, नेट वाला सेम मैटर है। अगर आपके एमए में पचपन परसेंटेज है तो आपको जनरल वालों के लिए और अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, नॉन ओबीसी, निःशक्त जन जितने भी है को पाँच प्रतिशत छूट दे होगी कॉलेज लेक्चरर के अंदर, तो पचास परसेंट और पचपन परसेंट। अगर आपके एमए में फोर्टी नाइन है तो आपकी डिग्री कोई काम की नहीं है इस अनुसार।
क्योंकि ना आप नेट दे सकते, ना आप, आप सेट दे सकते, ना आप कॉलेज लेक्चर बन सकते। देखो एमए के दोनों के बराबर रखे गए हैं, क्यों रखे गए? देखो मैं आपको ना ओबीसी का इसलिए बता रहा था, आप ये समझिए कि ओबीसी को छूट देंगे, क्यों देंगे? देखिए इसलिए देंगे कि यहाँ ओबीसी को छूट दी गई है पाँच परसेंट की, मतलब पचास परसेंट एमए में है तो ओबीसी का बच्चा कॉलेज लेक्चर के लिए एलिजिबल है। लेकिन अगर आप इधर सेट में पचपन परसेंट रखोगे तो पचास परसेंट वाला कैसे आएगा? इसलिए इस विसंगति को दूर करने के लिए इन्होंने ये चेंज करेंगे। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि ये 2012 की विज्ञप्ति, 2012 में नियम भी ऐसे ही थे, यूजीसी की भी वही थे, इसलिए पचपन परसेंट रखा हुआ है। तो ओबीसी के लिए भी आपके कितने ज़रूरी है? पचास परसेंट ज़रूरी है, और जनरल ओबीसी एससी एसटी सभी के लिए पचास परसेंट, और जनरल के लिए कितने चाहिए? पचपन परसेंट, ठीक है। अब महिलाओं के लिए विशेष कोई सुविधा नहीं है, महिला जिस कैटेगरी में जाएगी, अगर जैसे ओबीसी की महिला है तो पाँच परसेंट और एससी की महिला है तो वापस वही पाँच परसेंट, बाकी अलग से महिलाओं को नहीं है, ठीक है। ये गुड एकेडमिक रिकॉर्ड में और भी सारी बातें बता देता हूँ आपको। तो एक तो चाहिए आपको एमए के परसेंटेज कितने होने चाहिए, पचपन अथवा पचास, ठीक है। बीए में परसेंटेज कितने होने चाहिए, पैंतालीस अथवा चालीस। और नेट का तो खैर हो ही गया कि नेट तो चाहिए ही चाहिए आपको, और इसके अलावा किसी की पीएचडी वगैरह है 2009 से पहले तो उसको नेट सेट में भी छूट मिल जाती है, ठीक है। हम्म, तो ये सारी बातें थी, तो आप इसको समझ गए होंगे सारी चीज़ों को। तो मुझे विश्वास है कि इस बात आपके समझ में आ गई होगी। लास्ट विज्ञापन है ये पूरा का पूरा, ठीक है। अब तो ईडब्ल्यूएस को भी छूट दे दी गई है, इसका अलग से बाद में नोटिफिकेशन आया था, ठीक है। तो अब आप इसको ऐसे समझिए, मैं एक बार फिर लास्ट में आपको बता देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब देखिए जनरल की मैं बात करता हूँ। जनरल को एमए में हर हाल में कितने चाहिए, पचपन परसेंट, ठीक है। और बीए में कितने चाहिए, पैंतालीस परसेंट, हर हाल में चाहिए। किसके लिए? असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। और ये किसके लिए? ये असिस्टेंट प्रोफेसर, नेट और सेट तीनों के लिए। अब ये जनरल के लिए चाहिए, ठीक है। और इसमें से पाँच परसेंट की छूट मिल जाएगी, छूट मिलेगी माइनस पाँच परसेंट, सॉरी, छूट मिलेगी। किसको छूट मिलेगी? ओबीसी को मिलेगी, एससी को मिलेगी, एसटी को मिलेगी, ईडब्ल्यूएस को मिलेगी, ठीक है। और आपके जो दिव्यांग श्रेणी है उनको मिलेगी, ठीक है। वो जो भी लिखा हुआ था ये सारा का सारा मिल जाएगी, ठीक है। एक्स सर्विसमैन का मेरे हिसाब से इसमें कोई ऐसा अलग से प्रावधान नहीं दिया हुआ इसमें, ठीक है। फिर भी विज्ञापन पढ़ लेना, हो सकता है मेरे से भी कोई गलती हो जाए। महिलाओं के लिए अलग से कुछ नहीं है। अब पाँच परसेंट की छूट का मतलब ये हुआ पचास परसेंट मास्टर में और चालीस परसेंट आपके किसमें, इसमें ग्रेजुएशन में, ठीक है। तो इस प्रकार से, और राउंड ऑफ में नहीं चलेगा, चालीस का मतलब चालीस, thirty nine point nine nine भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आपके लिए योग्यताएं हैं। तो कहने का मेरा फाइनली मतलब ये है कि अगर किसी की बीए में थर्टी फोर्टी से कम है तो वो कॉलेज लेक्चर के लिए काम नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसको कॉलेज लेक्चर की गुड एकेडमिक रिकॉर्ड से बाहर कर देंगे, ठीक है। अगर कोई जनरल का स्टूडेंट है तो उसको पैंतालीस चाहिए, अगर कोई बाकी कैटेगरी का है तो उसको आपकी चालीस चाहिए। अगर आपके एमए में जनरल का स्टूडेंट है तो पचपन से नीचे है तो आप कॉलेज लेक्चर नहीं बन सकते, ना आप नेट कर सकते ना सेट कर सकते। कैटेगरी के हैं तो पचास परसेंट से नीचे अगर आपके बने हुए तो भी आप नेट सेट कॉलेज लेक्चर नहीं बन सकते, आपको दोबारा एमए करना पड़ेगा, एमएससी करना पड़ेगा, एमकॉम करना पड़ेगा, और कोई विकल्प नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ये चीज़ें थी यहाँ पे योग्यता की। तो आपको योग्यता समझ में आ गई होगी कि नेट के लिए क्या चाहिए। सेट और नेट हमेशा एक साथ चलता है, जो जो सेट नेट की रिक्वायरमेंट है वो सेट की सेम रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। समय समय पर नेट में क्या ना संशोधन होते हैं, नेट हर साल होता है दो बार, सेट हर साल नहीं होता, तो कई बार पुरानी विज्ञप्ति नई विज्ञप्ति में विसंगति होती है, लेकिन सेट में संशोधन के बाद चीज़ें सेम हो जाती है। तो ये बात हो गई इसमें, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ मुझे आपको कि ये नेट और सेट का मैटर आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो एपी के लिए क्या चाहिए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आपको चाहिए नेट, अगर नेट नहीं है तो सेट कर लो, और क्या चाहिए, और चाहिए आपके एमए में पचपन परसेंट या पचास परसेंट, ठीक है, मास्टर्स में चाहिए। और बीए में क्या चाहिए, फोर्टी फाइव परसेंट या फोर्टी परसेंट, ठीक है, ये बीए में चाहिए। और ये नेट सेट और ये सब चाहिए। इसके अलावा पीएचडी वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए। और ग्रेजुएशन के अंदर परसेंटेज जरूर चाहिए, लेकिन ग्रेजुएशन की स्ट्रीम सेम हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है। बीएससी वाला भी हिस्ट्री में प्रोफेसर बन सकता है, ग्रेजुएशन कोई भी हो, ठीक है, ग्रेजुएशन कोई भी हो चल जाएगा, बीएससी बीकॉम वगैरह कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मास्टर्स उसी सब्जेक्ट में होना चाहिए, ठीक है। बस ये दो ही चाहिए। और ये कब चाहिए, ये चाहिए इंटरव्यू के दिन, जिस दिन इंटरव्यू होगा उस दिन आपको ये चीज़ें चाहिए होती है। तो कितनी आसान शर्त है, कोई दिक्कत ही नहीं, ठीक है। दसवीं के परसेंटेज कहीं काम की नहीं है, बारहवीं के कहीं काम की नहीं है। बीए में, बीए बीएससी बीकॉम में फोर्टी फाइव फोर्टी का रेशियो ध्यान रखो, बाकी कुछ भी नहीं है। एमए ज़रूरी है बहुत ज़्यादा और नेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये था सारा का सारा। और ये सब चाहिए कब, ये सारा का सारा चाहिए आपके इंटरव्यू के टाइम, ठीक है। लेकिन जब विज्ञापन आता है और जब फॉर्म भरे जाते हैं तो फॉर्म भरते वक्त कॉलेज लेक्चर का जब आप फॉर्म भरोगे उस वक्त आपका प्रीवियस एमए हो जाना चाहिए, आप फाइनल एमए प्रीवियस का रिजल्ट आ चुका हो, ये भी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, ठीक है। ये तो बात होगी इसकी।
अब कुछ चीज़ें छोटी मोटी और जो ज़्यादा काम की नहीं है, फिर भी मुझे बतानी पड़ेगी। हाँ, अब आपके दिमाग में बात ये होगी कि भर्ती कब आएगी। अब इसके बारे में कोई कुछ बता नहीं सकता भर्ती कब आएगी। तो मुझे ऐसा लग रहा है जनवरी के आसपास आ सकती है, तो लगभग लगभग जनवरी 2023 के आसपास ऐसा मुझे लग रहा है। क्यों? क्योंकि आरपीएससी के पास अभ्यर्थना जाने के बाद आरपीएससी दो महीने ले लेती है, ठीक है। तो जनवरी फरवरी के आसपास वैकेंसी आने के चांसेस है। और क्योंकि अभी तक तो पिछली वैकेंसी के इंटरव्यू भी चल रहे हैं, वो भी पूरे नहीं हुए हैं, ठीक है, वो भी जनवरी में जाके पूरे होंगे, तो जनवरी फरवरी के आसपास आ जाती है, तो अभी मैं जल्दी मानता हूँ। कितनी भर्ती रहेगी तो लोग तो बता रहे हैं 2000 के आसपास, लेकिन मुझे ऐसा लगता है 1100-1200 के आसपास वैकेंसी रहेगी, ज़्यादा अधिकतम, इससे ज़्यादा नहीं रहेगी। और इसके अलावा अगर और देखा जाए परीक्षाएं कब होगी इसकी, तो परीक्षा अगर जनवरी फरवरी में वैकेंसी आती है तो आप मान के चलिए सितंबर अक्टूबर से पहले कोई परीक्षा नहीं। हालांकि मार्केट में तो अप्रैल भी चल रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अक्टूबर से पहले परीक्षा नहीं हो सकती। हालांकि ये तो हवा में शॉट मारने जैसा है, फिर भी एक जो मेरा एक से, है, समझ है उसके आधार पे मैं कह रहा हूँ, ये कोई आ, वो आप्त वचन नहीं है कि इसको अब ठुकराया नहीं जा सकता। मैं ये इस बेस पे कह रहा हूँ कि अगर जनवरी फरवरी में वैकेंसी आती है तो फिर बीच में सेट के परिणाम वगैरह भी आएंगे, सेट का एग्ज़ाम भी अप्रैल मई जून में करवाने की संभावना है। तो इस प्रकार से धीरे धीरे समय चला जाता है, चुनावी साल भी है, तो चीज़ें जितनी हम सोच रहे इतनी फास्ट हो नहीं पाएगी, तो इस समय तक होगी, ठीक है। तो अब बात ये आती है कि सर मेरे पास नेट नहीं है तो मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ। बिल्कुल एलिजिबल है, क्योंकि इंटरव्यू तक नेट से इंटरव्यू 2024 में होगी, तब तक आपको तीन मौके मिल जाएंगे, एक सेट का, दो नेट के। फिर भी अगर नेट नहीं होती है तो, तो वैसे ही आप उसके योग्य नहीं है प्रोफेसर के, ठीक है। तो ये बात है। तो अब कुछ बच्चे ये भी कह रहे थे सर सेट कॉलेज लेक्चर की परीक्षा को प्रभावित करेगा कि नहीं करेगा। ये, ये ज़्यादा नहीं करेगा, ये दोनों पैरेलल चलते रहते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं करेगा, क्योंकि एक आरपीएससी करवाएगा, एक गुरु वो गोविंद सिंह यूनिवर्सिटी करवाएगी, ठीक है। तो वो धीरे धीरे गोविंद सिंह या गुरु गोविंद जो है हमारे गोविंद गुरु जो है भील आंदोलन से जुड़े, वो यूनिवर्सिटी करवाएगी, बांसवाड़ा वाली है, बांसवाड़ा की वो करवाएगी, तो वो पैरेलल चलता रहेगा, कोई ज़्यादा है नहीं। हाँ, फिर भी वो भी चार पाँच महीने का समय ले लेता है, ठीक है। कुछ कहेंगे बच्चे सर मेरे नेट हो रखा है तो मुझे सेट करना है, कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि नेट हो रखा है तो आपकी सेट की कोई बाध्यता नहीं, बट पेपर ज़रूर देना, एक अभ्यास हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर मेरा एम ए प्रीवियस अभी अभी फॉर्म भरा है तो मैं क्या सेट के लिए एलिजिबल हूँ? तो, तो उसके लिए क्या है ना कि आपको फाइनल ईयर में एडमिशन होना ज़रूरी है, तो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी तक काफ़ी चीज़ें लेट हैं, तो आप उतना ज़्यादा मत सोचो। अगर आप एम ए में फॉर्म भर चुके हैं या एम ए प्रीवियस वगैरह हो चुका है तो निश्चित तौर पे आप एलिजिबल हो जाएंगे, बस आप अपना सब्जेक्ट अच्छा रखिए, ठीक है, सारी चीज़ें हो जाएगी। अब ये सारी बातें थी। और अब एक टेबल थ्री भी लागू होने की पहले संभावना थी, जो अभी लागू होगी नहीं, तो उसको आप चैप्टर को क्लोज कर दो। जो मैं कई महीनों से कहता आ रहा था कि टेबल वो लागू नहीं होगी, आप चिंता ना करें, आप चिंता ना करें, फिर भी बच्चे सारे कई टेंस में भी आए, कई सारे बच्चों ने पढ़ाई नहीं करी इसके कारण। लेकिन मैंने कहा था कि वो पुराने पैटर्न से ही पेपर होगा, चिंता वाली बात नहीं है। इंटरव्यू भी होंगे और दो पेपर होंगे, दो क्या तीन पेपर होंगे, सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। बढ़िया तैयारी कीजिए और अच्छी तरीके से मेहनत कीजिए। मैंने फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों पेपर के बैच हिस्ट्री पॉइंट पे लॉन्च कर रखे हैं। अगर किसी बच्चे को पढ़ना है ऑनलाइन वगैरह तो अपने एप्लीकेशन पे आ सकता है। प्ले स्टोर पे आपको हिस्ट्री पॉइंट एप्लीकेशन मिलेगा, ये मेरा ही ऐप है और यहाँ पर आपको हिस्ट्री के दोनों पेपर मिलेंगे और थर्ड पेपर जो है जीएस का सभी सब्जेक्ट के लिए वो भी चल रहा है। पंद्रह नवंबर से वो आप आज से स्टार्ट कर रहे हैं, तो वो भी आप है वो परचेज कर सकते हैं। तो ये एक लास्ट में ये प्रमोशनल सूचना है, एक प्रचार आप कह सकते हो इसको, तो इस पे आप आके और बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा खुद का एप्लीकेशन है, यहाँ पे आप देख सकते हो, डेमोज वगैरह, इंट्रोडक्शन वीडियोस हैं, सारी चीज़ें क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। और बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों। और हाँ, अगर इसके बाद भी कोई दिमाग में डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं आगे फिर कभी वीडियोस बनाऊंगा तो मैं आपका उस डाउट के सोल्यूशन जो है वो कर लूँगा। और अगर इसमें मेरे से कोई छोटी मोटी त्रुटि रही है तो वो आप उसको थोड़ा सा बियर कर लेना, मैं अपने आप ही ठीक कर दूंगा, मैं आगे बता दूंगा आपको, क्योंकि मनुष्य है, गलती रहने की तो संभावना हमेशा रहती है। हाँ कि मेजर कोई गलती नहीं की है, मैंने विज्ञापन के साथ बात की है, फिर भी कोई छोटी मोटी त्रुटि रहती है तो मुझे अवगत करवा देना, मैं उसको क्लियरिफाई कर दूंगा, ठीक है। और उसको मैसेज को पिन कर दूंगा यूट्यूब पे, तो दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों, अच्छे रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और इस बैच के लिए आप सभी को, इस भर्ती के लिए आप सभी को शुभकामनाएं।